तो चलिए शुरू करते हैं हमारा नया कॉन्सेप्ट वीडियो जिसका नाम है global warming. So I hope हमें ये तो पता है कि जो ग्रीन हाउस गैसेस होते हैं वो ग्रीन हाउस इफेक्ट को कॉज करते हैं और वो करते क्या है, हीट को अब्जॉर्ब करके रेडिएट करते हैं। अब अगर आप ज़रा सोचिए कि ये ग्रीन हाउस गैसेस का अमाउंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाए अर्थ पे, तो टेम्परेचर जितना मेंटेन होना चाहिए उससे ज़्यादा मेंटेन होगा, राइट? और अर्थ नॉर्मली जितनी गर्म होनी चाहिए उससे ज़्यादा गर्म होगी। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट के बढ़ने से, यानी कि अगर ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ रही हैं इसका मतलब है ग्रीन हाउस इफेक्ट बढ़ रहा है, उसके बढ़ने से जब अर्थ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है ओवरऑल, उसी को हम कहते हैं Global Warming. हमारी अर्थ के ऊपर बहुत सारे green house gases relative contribution में प्रेजेंट हैं और वो Global Warming में बहुत ही ज़्यादा कंट्रीब्यूशन देते हैं। और ये ग्रीन हाउस गैसेस जितनी ज़्यादा बढ़ती जाएंगी, Global Warming उतना ज़्यादा होता जाएगा और अर्थ के लिए उतना ज़्यादा ये परेशानी की बात है। क्या आप जानते हैं कि Global Warming के चलते जो हमारी अर्थ का टेम्परेचर है वो बाय 0.6 डिग्री सेल्सियस बढ़ चुका है पिछले तीन डेकेड्स में। और अगर ऐसे ही चलते रहा तो पॉसिबल है कि अर्थ पे लाइफ का एग्जिस्ट होना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। तो Global Warming के चलते बहुत सारे अर्थ पे चेंजेस आ रहे हैं, जैसे कि क्लाइमेट चेंज आ रहे हैं। उसमें एक एग्जाम्पल है एल नीनो इफेक्ट, जो क्या कर रहा है, वो इंक्रीज कर रहा है सी सरफेस टेम्परेचर्स को। तो जो सी सरफेस है उसके ऊपर के जो टेम्परेचर्स है वो इंक्रीज हो रहे हैं, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा क्लाइमेटिक चेंजेस आ रहे हैं। उसके साथ ही साथ जो पोलर आइस कैप्स हैं वो मेल्ट हो रहे हैं और वो भी वहाँ पर जो पोलर रीजन्स पे रहने वाले ऑर्गेनिजम्स हैं उनके लिए बहुत ही नुकसान की बात है। और इसके चलते जब यहाँ पर आइस कैप्स मेल्ट हो रहे हैं तो सी लेवल पर भी राइज आ रहा है और सी लेवल बढ़ रहा है, इसका मतलब है कि सी लेवल के आसपास के जो एरियाज हैं जिनको हम कोस्टल एरियाज कहते हैं वो शायद आने वाले समय में डूब जाएंगे और ख़त्म हो जाएंगे। तो अगर हमें Global Warming को कंट्रोल करना है उसके लिए हम क्या-क्या मेजर्स ले सकते हैं, क्योंकि अगर हमने ऐसा नहीं किया तो शायद अर्थ पे लाइफ बहुत ही मुश्किल हो जाएगी एग्जिस्ट करना। तो इसके लिए हम क्या-क्या स्टेप्स काउंट कर सकते हैं? आप सोचिए ज़रा कि अगर ग्रीन हाउस गैसेस ही कम हो जाएं तो शायद वापस से Global Warming का जो रेट है वो रिड्यूस हो जाएगा और अर्थ का टेम्परेचर वापस से मेंटेन हो सकता है। तो इसके लिए हम फॉसिल फ्यूल्स का जो यूज़ है वो कम कर दें, क्योंकि फॉसिल फ्यूल के यूज़ से बहुत ज़्यादा ही ग्रीन हाउस गैसेस रिलीज होती हैं। इसके साथ ही साथ हम डिफॉरेस्टेशन को भी रिड्यूस करें, क्योंकि पेड़ों के काटने से कार्बन डाइऑक्साइड के कंटेंट में भी फ़र्क आता है। इसके साथ साथ हम और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो ट्रीज़ को प्लांट करें और साथ ही साथ ह्यूमन पॉपुलेशन को रिड्यूस करें, उसको कंट्रोल करने की कोशिश करें। ये सारा कुछ करने से ही हम अपना कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं Global Warming को कंट्रोल करने के लिए।